MGL Mahanagar gas limited क्यों है मजबूत, क्या है वजह? हमारे साथ तैयार है वरुण, सारी डिटेल्स लेकर। वरुण बताइए।
तो अनिल जी, इन्होंने बेसिकली अगर आप देखेंगे तो एक एनालिस्ट मीट की थी और उसमें इन्होंने काफ़ी सारी बातें की है। कुछ चीज़ें इन्होंने फिर से रिआइटरेट की है, लेकिन जो अधिग्रहण ये करने वाले हैं यूनिसॉन एनवीरो का, उसके बारे में भी इन्होंने बताया है और उसके वजह से कितनी ग्रोथ आएगी इसके ऊपर इन्होंने फोकस किया है। इनका कहना है कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव में छः से सात परसेंट के आसपास की वॉल्यूम ग्रोथ का गाइडेंस जो है वो इन्होंने बरकरार रखा है। हाल ही की ये इन्होंने हाल ही में जो अधिग्रहण किया है U U E P L का, उसके वजह से दस परसेंट के आसपास की वॉल्यूम ग्रोथ जो है बढ़त उसमें देखने मिल सकती है। यानी कि सीधा सीधा इसका इम्पैक्ट जो है इस कंपनी के वॉल्यूम पे होगा। और ये जो यू ई पी एल है ये बेसिकली अशोका बिल्डकॉन की सब्सिडरी थी जिसका इन्होंने अधिग्रहण किया था। इसके अलावा आने वाले वर्ष में एल एन जी ट्रांसपोर्टेशन जो है उसका दायरा भी बढ़ेगा और कहीं ना कहीं ईवी से ज़्यादा डिमांड जो है वो इनको सीएनजी में दिखाई दे रही है। एक चर्चा जो हाल ही में चल रही है कि जीएसटी के दायरे में हो सकता है कि नेचुरल गैस को लाया जाए, हालांकि लाया जाएगा कि नहीं लाया जाएगा, लेकिन लाया जाता है तो उसका बड़ा फायदा जो है वो भी इनको होगा। केपेक्स के बारे में इन्होंने कहा है कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव में हज़ार करोड़ रुपए के आसपास का केपेक्स करेंगे, जिसमें दो सौ करोड़ रुपए के आसपास का केपेक्स जो है वो यू ई पी एल में ही करने वाले हैं, जिसके चलते इस कंपनी के ओवरऑल वॉल्यूम जो है उसमें बढ़ोतरी देखने मिलेगी। कंपनी नब्बे सी एन जी स्टेशन जो है वो जोड़ने वाली है। इसके अलावा पी एन जी के ऊपर भी कंपनी काफ़ी हद तक काम जो है वो कर रही है, जिसका फायदा आने वाले दिनों में मिलेगा। इनफैक्ट ब्रोकरेज हाउसेस जिसमें खासकर मोतीलाल ओसवाल का कहना है कि एफ वाई ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी सिक्स तक हर साल यानी कि सी ए जी आर ग्रोथ जो है वॉल्यूम्स में करीब सात परसेंट के आसपास रह सकती है, क्योंकि कंपनी देखिए अधिग्रहण तो कर रही है, साथ ही साथ काफ़ी सारी प्रमोशनल स्कीम्स जो है वो कंपनी चला रही है और इसका फायदा कंपनी को पहले भी मिला है वॉल्यूम्स में, आने वाले दिनों में भी मिलेगा। वैल्यूएशन के लिहाज से स्टॉक एफ वाई ट्वेंटी सिक्स का ईपीएस अगर आप देखेंगे तो साढ़े बारह टाइम्स के आसपास ट्रेड करता है, जबकि इसके वैल्यूएशन चौदह टाइम्स के आसपास आते हैं और आईजीएल से ये सस्ता भी है, ये कहना है मोतीलाल का। इसके लिए मोतीलाल पंद्रह सौ पैंसठ के टारगेट दे रहा है। यूबीएस, जेफरीज, इसके अलावा जितने भी ब्रोकरेज हाउसेस है सबके सबने अपना टारगेट इंटैक्ट रखा है। इनफैक्ट यूबीएस और जेफरीज का सोलह सौ रुपये का लक्ष्य यहाँ पे है। तो अच्छी कमेंट्री आई है एनालिस्ट मीट से और ब्रोकरेज हाउसेस का भी थम्सअप आया है। इसके लिए आप देख रहे हैं स्टॉक में तेजी भी है।
ओके, तो बड़ी रिपोर्ट्स, बड़ा थम्सअप, तेजी का मूड माहौल पूरा गैस स्टॉक्स पर बनता हुआ दिख रहा है।